Hello everybody, welcome back to my channel Niraj. और बेटा इसमें आपके क्वेश्चंस होंगे 30 फिजिक्स के। जिनको नहीं पता उनको बता दूँ मैं कि हमारी जो सीरीज़ है ये चल रही है 30 क्वेश्चंस की, और पर डे में 30 क्वेश्चंस आपको कराती हूँ। 90 डेज़ के लिए ये चल रही है, जब तक आपका एग्जाम नहीं होता तब तक। और साथ में आपकी थियरी भी है, वो भी मैं कराऊंगी। जल्दी से स्टार्ट करने वाली हूँ आपकी थियरी कि थियरी सहित आपको MCQs कराऊँ। कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि थियरी और MCQ साथ में कराइए मैम, तो मैं वो भी कराऊंगी, ठीक है, चिंता मत करिए आप। चलिए तो फिर हम स्टार्ट कर ले रहे हैं इसको। तो इसमें आपका आज हैशटैग डे कौन सा है मैं बता दे रही हूँ। हैशटैग डे 18 है आपका, ठीक है, हैशटैग डे 18, ठीक है। तो ये फिजिक्स का चलने वाला है, फिजिक्स और केमिस्ट्री हम पढ़ने वाले हैं। देखिए क्वेश्चन देखिए पहला, which of the following non metal is not a poor conductor of electricity. इनमें से कौन सा मेटल है नॉन मेटल जो पुअर कंडक्टर होता है, किसका नहीं होता इलेक्ट्रिसिटी का? तो कौन सा है इसमें जो ऑप्शन हो जाएगा आपका सही हो जाएगा, वो हो जाएगा सेलेनियम, ठीक है, इसका ऑप्शन बी आपका सही है। अब ये बुक के अकॉर्डिंग आपको मैं बता रही हूँ कि इसका जो आंसर है वो आपका बी राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in electric supply lines in India which parameter is kept constant. तो जब इलेक्ट्रिक सप्लाई कर रहे होते हैं हम इंडिया में, तो आपको कह रहे हैं वो कि कौन सा पैरामीटर होता है जो कांस्टेंट रहता है, तो वो कौन सा रहता है, फ्रीक्वेंसी आपकी कांस्टेंट रहती है। सी आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहे हैं आपसे कि what is the maximum number of different electrical combination possible with 3 equal resistance. तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, 4 आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहे हैं कि जो म्यू होता है इस यूनिट ऑफ, तो सभी को पता है कि म्यू किसकी यूनिट होती है, तो वो होती है आपकी कंडक्टिविटी की, ठीक है। कंडक्टिविटी बेटा और रेजिस्टेंस में रेसिप्रोकल कब होता है, तो इसलिए कंडक्टिविटी का आपका सही हो जाएगा। ओम आपकी रेजिस्टिविटी की, रेजिस्टेंस की होती है यूनिट, ठीक है। फिर देखिए परमानेंट जो मैग्नेट होता है can be made from, जो परमानेंट मैग्नेट होता है वो किससे बना हुआ होता है वो आपको बताना है, तो वो बना होता है आपका कोबाल्ट से। आपका आंसर कौन सा सही हो जाएगा, ए, कोबाल्ट आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, MCB जो होता है आपका, which cut off the electric supply in case of short circuit work on the, तो ये जो MCB हम लगाते हैं अपने घरों में, जहाँ से हम कट आउट होता है पूरे घर का हमारा, कि हमारे घर में कहीं भी शॉर्ट सर्किट हो जाता है तो वहाँ से कट आउट हो जाता है ऑटोमेटिकली, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, उसको हम बोल देते हैं, हमसे कह रहे हैं कि instrument use to store the electric charge is known as, जो इंस्ट्रूमेंट होता है, कौन सा इंस्ट्रूमेंट जो स्टोर कर रहा है इलेक्ट्रिक चार्ज को, तो उसको क्या बोलते हैं हम, वो आपको बताना है। तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हम कैपेसिटर, ठीक है। तो आपका ये वाला जो ऑप्शन है बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, conversion of chemical energy into electrical energy occur in, तो इनमें से कौन सी ऑप्शन है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, सॉरी केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा है, मतलब बदल रहा है। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा बैटरी। आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोल रहे हैं a fuse wire is made up of. तो एक फ्यूज़ वायर होता है वो किसका बना होता है वो आपको बताना है। तो जो फ्यूज़ वायर होता है वो बना होता है an alloy of tin and lead. तो आपका ऑप्शन हो जाएगा an alloy of tin and lead, lead वाला ऑप्शन सही होगा इसमें। इसमें लेड ऑप्शन है नहीं बेटा, तो मैं यहाँ पे एक ऑप्शन आपको डाल दे रही हूँ कि मैं एल्यूमिनियम काट के यहाँ पे लेड लिख दे रही हूँ, ठीक है। मान के चलो यहाँ पे एल्यूमिनियम नहीं लेड है, ओके। तो इसका आंसर क्या सही हो जाएगा, an alloy of tin and lead, ये आंसर सही हो जाएगा बी आपका, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहे हैं अ ट्रांसफार्मर वर्क विद, जो ट्रांसफार्मर होते हैं वो किसके साथ में काम कर रहे होते हैं, किसके साथ में काम कर रहे होते हैं। तो वो ट्रांसफार्मर जो होते हैं वो वर्क कर रहे होते हैं हमारे किसके साथ में, अल्टरनेटिव करंट के साथ में, मतलब एसी के साथ में। तो आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, 10 का ए। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहे हैं आपसे कि फ्लेमिंग राइट हैंड रूल है is use to find the direction of, जो फ्लेमिंग राइट हैंड रूल है उसमें जो डायरेक्शन होती है किसकी, डायरेक्शन ऑफ the किसकी होती है। तो फ्लेमिंग राइट हैंड रूल जो होता है is use to find the direction of किसकी, आपका इंड्यूस करंट। तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। इंड्यूस करंट आपका जो डायरेक्शन होती है वो इंड्यूस करंट को बताता है फ्लेमिंग राइट हैंड रूल, ठीक है। फिर देखिए जो who invented the battery, battery को किसने इन्वेंट किया था, तो ये वाला क्वेश्चन मैं एक दो बार करा चुकी हूँ, एक और बार। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वोल्टा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ए ऑप्शन सही है। फिर देखिए 13 देखिए बोल रहे हैं liquids and gases never shows, जो लिक्विड एंड गैसेस होती हैं वो क्या शो नहीं करती हैं, कौन सी प्रॉपर्टी शो नहीं करती हैं वो आपको बताना है। तो फेरोमैग्नेटिक जो प्रॉपर्टी होती है वो लिक्विड और गैसेस नहीं शो करती कभी भी, नेवर बोल रहा है ना यहाँ पे, नेवर शो। तो फेरोमैग्नेटिक प्रॉपर्टी जो होती हैं लिक्विड्स एंड गैसेस कभी शो नहीं करते हैं। फिर देखिए next question, Faraday's law of electromagnetic induction is related to the law of conservation of, जो Faraday's law of electromagnetic induction है वो कौन से लॉ के किस किस रिलेटेड है और to the law of conservation of, तो किसके कंजर्वेशन लॉ ऑफ कंजर्वेशन से वो रिलेटेड है वो आपको बताना है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, एनर्जी। इसका आंसर बी आपका सही हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the minimum and maximum value of power factor in AC circuit are, तो मिनिमम और मैक्सिमम पावर फैक्टर पूछा है किसका, एसी का, तो आपको बताना है। तो minimum and maximum बोल रहा है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, 0 to 0 and 1। तो मिनिमम आपका 0 होगा और जो आपका पावर फैक्टर होता है एसी सर्किट का वो मैक्सिमम 1 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, in AC circuit the AC meter measures, जो एसी सर्किट है उसमें एसी मीटर क्या मेजर कर रहा होता है वो आपको बताना है। तो 16 का आपका आरएमएस वैल्यू सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 17 बोल रहे हैं आपसे, hot wire ammeter are used for measuring, जो हॉट वायर अमीटर होता है वो किसको मेजर करने के लिए होता है, तो वो होता है आपका, तो बेटा इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, ओनली एसी, जो अल्टरनेटिव करंट होता है वो हॉट वायर अमीटर में यूज़ किया जाता है मेजरिंग के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बोल रहे हैं आपसे, 18, if the speed of rotation of dynamo is doubled, अगर हम स्पीड जो रोटेशन होती है डायनामो की उसकी स्पीड है उसको हम डबल कर देते हैं तो इंड्यूस जो EMF होगा वो क्या होगा, हाफ हो जाएगा, डबल हो जाएगा, या 4 टाइम्स हो जाएगा, या फिर अनचेंज रहेगा। तो जो आपका डायनामो का रोटेशन होता है वो स्पीड को डबल कर रहा होता है, तो इंड्यूस जो EMF होता है उस पर इफेक्ट करता है, वो बिकम डबल हो जाता है, वो भी डबल हो जाएगा, ठीक है। तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं एक दूसरे के। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 19 बोल रहे हैं the device that does not work on the principle of mutual induction is. तो इनमें से कौन सा डिवाइस है जो वर्क नहीं करता है प्रिंसिपल ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन पे? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, इसका आपका आंसर हो जाएगा आपका बताइए, ए होगा आपका इंडक्शन कॉइल होगा, मोटर होगा, टेस्ला कॉइल होगा, या फिर ट्रांसफार्मर होगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन मोटर, ठीक है। आगे देखते हैं हम, आगे आपका है question motor start is a, एक मोटर है जो स्टार्ट होती है is a, उसे क्या बोलते हैं हम, तो फिक्स रेजिस्टेंस होता है उसका, अवेलेबल रेजिस्टेंस होता है, या फिर वेरिएबल इंडक्शन होता है, या फिर वेरिएबल कैपेसिटर होता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा आपका अ वेरिएबल रेजिस्टेंस, ठीक है। तो बी ऑप्शन आपका इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अधिकतर इसमें बी ऑप्शन ही सही है। 21 देखिए, a dynamo is sometimes said to generate electricity. तो एक डायनामो होता है sometimes said to generate electricity, it actually act as a source of, तो एक्चुअली किसका सोर्स होता है वो आपको बताना है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, EMF, ठीक है। फिर देखिए आगे, आगे देखेंगे आप, तो आगे कह रहे हैं velocity of light is maximum in, velocity of light होती है वो मैक्सिमम किस में होती है, तो ये होती है वैक्यूम में, आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट 23 बोल रहे हैं which phenomena shows the particle nature of light. तो इसमें जो आंसर आपका है पूरा सेंटेंस है फिनोमेना, इसमें फिनोमेना लिखा हुआ है, ठीक है। ये कट कर दे रही हूँ मैं यहाँ पे फिनोमेना लिख दे रही हूँ, FENOMENA। तो which phenomena shows the particle nature of light, इनमें से कौन सा फिनोमेना है जो पार्टिकल नेचर को, लाइट के पार्टिकल नेचर को शो करता है, तो वो होता है फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहे हैं an object in which no light rays can pass through is called. तो इनमें से कौन सा ऑब्जेक्ट है जिसमें कोई भी लाइट रेज पास नहीं होती हैं एट ऑल, तो ये ओपेक हो जाएगा आपका, सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the diameter of the reflecting surface of a spherical mirror is called an, तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा आपका हो जाएगा 25 का, 25 का आपका ऑप्शन हो जाएगा अपर्चर, तो आपका ई ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसमें क्या कह रहा है आंसर क्वेश्चन में, ये कह रहा है कि एक डायमीटर है of a reflecting surface of a spherical mirror, तो जो एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस वाला डायमीटर स्फेरिकल मिरर है तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं अपर्चर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the focal length of Plane mirror is, जो फोकल लेंथ होगी प्लेन मिरर की वो क्या होगी, तो वो होती है आपकी इन्फिनिटी। आपका आंसर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a curved mirror where the reflecting surface is curved inwards is called a. तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा कॉन्केव मिरर। तो कॉन्केव और कॉन्वेक्स मिरर तो आप जानते होंगे। कॉन्केव मिरर ऐसा होता है जिसे हम अवतल मिरर बोलते हैं या अवतल दर्पण बोलते हैं, और आपका कॉन्वेक्स होता है ऐसा। एक मिनट मैं बनाती हूँ अच्छे से, जैसे कि आप दो गोले बना लो यहाँ पे, एक मिनट, ठीक है। तो ये आपका जो है ये वाला जो है, ये वाला, इसको हम कॉन्वेक्स बोलते हैं, कॉन्वेक्स, ठीक है। तो ये इसको हम उत्तल दर्पण बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो उसमें बोल क्या रहा है, ये बोल रहा है कर्व्ड मिरर होता है where the reflecting surface is curved inward is called. इनमें से कौन सा मिरर है जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस को कर्व कर देता है इनवर्ड, मतलब अंदर की ओर। तो इसका आंसर आपका ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के 28 कह रहे हैं आपसे, if a ray of light incident on a plane mirror is such that it makes an angle 30 degree. तो एक रे है लाइट की, इंसिडेंट लाइट कितनी आ रही है, इंसिडेंट लाइट में एंगल जो बन रहा है प्लेन मिरर पे, प्लेन मिरर है ये आपका प्लेन मिरर है मान के चलो, ठीक है। और इस पर इंसिडेंट लाइट का जो एंगल बन रहा है वो कितना बन रहा है, 30 बन रहा है, ठीक है। तो बोल रहे हैं आपसे विद the mirror, mirror के साथ में, तो then the angle of reflection आपसे पूछा है, जो इंसिडेंट रे हो गई, रिफ्लेक्शन का जो एंगल होगा वो क्या है वो आपको बताना है। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा आपका इसमें 60, ठीक है, आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोल रहे हैं आपसे which of the following is employed to clearly view object which can not be seen directly due to obstruction. तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका पेरिस्कोप, ठीक है। इसका आंसर ये वाला क्वेश्चन सही हो जाएगा, option D. Last but not the least, an object is placed between two parallel mirror. एक ऑब्जेक्ट को हमने दो पैरेलल मिरर के बीच में रख दिया है, जैसे ये दो पैरेलल मिरर हैं आपके, मान के चलो ये मिरर हैं आपके दो, ठीक है, उनके बीच में कोई भी ऑब्जेक्ट हमने रख दिया है। तो the number of image is formed is, तो नंबर ऑफ इमेज बनेंगी वो कैसी बनेंगी, कितनी बनेंगी वो आपको बतानी है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, इन्फिनिटी, आपका आंसर सही हो जाएगा, आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और एक और बात बता दूँ मैं आपको, अगर आपको इन सारे क्वेश्चंस का PDF चाहिए तो आप मेरी एक साइट है उस पर विजिट कर सकते हो जिसका नाम है beginwithneeraj.com, आप डाल सकते हो, जो मेरे चैनल का नेम है वही नेम है उसका, और उस पर ये सारी PDF आपको क्वेश्चंस की मिल जाएंगी, तो ज़रूर चेकआउट कर लें। अगर आप नहीं डालना चाहते हो गूगल पे जाके, तो आप मैं ना आपको डायरेक्ट लिंक भी दे दूँगी इस PDF की, जो इसका PDF है उसकी, और आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, उस पर क्लिक करना लिंक में, और आपको ये PDF मिल जाएगी, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। Thank you so much for watching, my take care. कोई भी क्वेरी हो, कोई भी क्वेश्चन इधर उधर हुआ हो तो मुझे ज़रूर बताएं कि मैम ये वाला क्वेश्चन मुझे थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हूँ इस क्वेश्चन से, तो मैं डेफिनेटली उसे चेकआउट करूँगी और आपको बाद में बताऊँगी।